आइए हम आपको ले चलते हैं Siwan railway station. Siwan railway station Bihar के सिवान ज़िले का इम्पोर्टेंट रेलवे स्टेशन है। आ, ये स्टेशन क्या कहें, ये एक तरह का जंक्शन है, जंक्शन ही बोलते हैं इसको, क्योंकि यहाँ से कई रूट्स की गाड़ियाँ चलती हैं। जैसे सिवान गोरखपुर मेन लाइन एक है, सिवान छपरा पाटलिपुत्र लाइन की गाड़ियाँ भी यहाँ से जाती हैं, सिवान से थावे कप्तानगंज लाइन है, वहाँ के लिए गाड़ियाँ जाती हैं, महाराजगंज एक लूप लाइन है, उसके लिए भी यहाँ पे गाड़ियाँ जाती हैं। ये देख लीजिए, इसका कंप्यूटरीकृत आरक्षण केंद्र है जहाँ के भी सामने से गुजर रहे हैं। और ये सामने देखिए सीढ़ियाँ, सीढ़ियाँ बिना आप स्टेशन पे प्लेटफॉर्म नंबर एक पे गए भी जा सकते हैं यहाँ से। ये देखिए यहाँ का टेम्पो स्टैंड है, ठीक है, जहाँ से आपको हर जगह के लिए टेम्पो मिल जाएंगे। ऑटो स्टैंड इसको बोलते हैं। देखिए कितने सारे ऑटो लगे हुए हैं। आप यहाँ से मैरवा, अंदर, हसनपुरा, रघुनाथपुर, कई जगह के लिए ऑटो जा सकते हैं। ये देखिए हम वहाँ से फिर वापस लौट रहे हैं, ठीक है, ऑटो स्टैंड से पीछे की तरफ। ये देखिए यात्री शेड बने हुए हैं, आप यहाँ पे आ, खड़े हो सकते हैं धूप से बचाव के लिए। ये देखिए आगे की तरफ हम जैसे जाते हैं, देखिए रास्ता है, दोनों तरफ गाड़ियाँ लगी हुई हैं। यहाँ से कुछ गाड़ियाँ लोगों की हैं जो गाड़ी खड़ा करके स्टेशन गए हैं। इसके अलावा कुछ गाड़ियाँ ऐसी भी हैं जिनको आप हायर कर सकते हैं। आ, पीला नंबर होना ज़रूरी नहीं है, कुछ लोग प्राइवेट गाड़ियाँ भी आपको भाड़े पे देते हैं यहाँ पे, तो आप इनमें से भी हायर कर सकते हैं यदि कोई इंटरेस्टेड हो जाने को। तो ये देखिए, चूँकि देहात का स्टेशन है इसलिए मोटरसाइकिल वगैरह लोग अलाउ करते हैं, जाते हैं चले जाते हैं, उतने सख्त नियम नहीं है। ये देखिए हम आगे की तरफ जाएंगे, ये गाड़ियाँ लगी हुई हैं आगे की तरफ। देखिए भाई साहब जा रहे हैं, हाँ हाँ ये गाड़ियाँ लगी हुई हैं आगे की तरफ। ये देखिए यहाँ जाते हैं, एक गोलंबर टाइप का बना हुआ है, नारियल के पेड़ हैं। ये देखिए इसका सुंदरीकरण योजना के तहत बना हुआ है ये। ये देखिए इधर भीड़ भाड़ नहीं होती, लेकिन देखिए आगे जाएंगे आप, आगे जाएंगे, ये स्टेशन परिसर का प्लेटफॉर्म नंबर एक के पहले का ये ढांचा है। यहाँ देखिए आपको बहुत सारा मधुबनी पेंटिंग बनी हुई होगी तरह तरह की। उस कॉर्नर हम आपको ले चलते हैं, लेकिन उस कॉर्नर में आ, जाना एक्सेसिबल नहीं है, साफ़ सफाई भी नहीं है। ये देखिए तरह तरह की पेंटिंग बनी हुई है। हाँ ये देखिए ये भी एक एंट्रेंस है Siwan Railway Station का प्लेटफॉर्म नंबर एक पे जाने के लिए। एक दूसरा एंट्रेंस आपको टिकट काउंटर के पास से है, तो आप यहाँ से जाइए, यहाँ से आप जाते जाते आप आगे बढ़िए। ये खुला एरिया है। ये देखिए एक झंडा है, नेशनल फ्लैग, जो अन्य स्टेशनों की तरह Siwan Station पे भी लगा है। कुछ दिन पहले ये फट गया था, इसको लेकर काफ़ी विवाद हुआ था। फिर लोगों ने पैसे वसूले, फिर उनके पैसे वसूल के लगाने से पहले ही प्रशासन ने इसे दुरुस्त करा दिया था। ये देखिए शान से झंडा लहराता हुआ है।
ये देखिए रास्ता आगे जाएगा और यहाँ से एंट्री होती है। रिजर्वेशन काउंटर्स हैं, ticket unauthorise sorry unreserved ticketing system है। यहाँ से यहाँ से लोग एंटर करते हैं। ये मुख्य रास्ता है। ये देखिए हम आपको टिकट खिड़की के पास ले चलेंगे। ये देखिए ये देखिए डिस्प्ले बोर्ड है। ये थोड़ा सा एरिया भीड़ भाड़ वाला है। ये देखिए लोग बैठे हुए हैं बेंच पे, पंखे वगैरह सब दुरुस्त है। देखिए देखिए डिस्प्ले बोर्ड है। अभी डिस्प्ले बोर्ड पे तो कुछ चल नहीं रहा, लेकिन हम आगे की तरफ जा रहे हैं। ये देखिए welcome to Indian railway लिखा हुआ आ रहा है। ये देखिए आगे, ये देखिए सारा कुछ है। ये यात्री यहाँ पे लाइन में लगे हुए हैं। ये देखिए यहाँ यात्री यहाँ पे लाइन पे लगे हुए हैं। ये देखिए ये देखिए यात्री लाइन में लगे हुए हैं। देखिए फैन चल रहे हैं यहाँ पे। फैन चलने के बाद आप देख लीजिए, इधर इधर देख लीजिए। ये देखिए यात्री लाइन में लगे हुए हैं। ये देखिए ये रास्ता स्टेशन की तरफ जाता है, ये स्टेशन की तरफ जाएगा। ये देखते रहिए, स्टेशन की तरफ रास्ता जा रहा है। प्लेटफॉर्म नंबर एक पर हम आ गए। ये देखिए प्लेटफॉर्म नंबर एक पर हम आ गए हैं। देखते जाइए आप, आप देखते जाइए प्लेटफॉर्म नंबर एक पे। अब आपको हम प्लेटफॉर्म नंबर एक पे ले चलेंगे, आगे दिखाएंगे, उसके टूर देंगे, पूरा टूर देंगे आपको प्लेटफॉर्म नंबर एक का, क्या है, कैसे है, कौन सी गाड़ियाँ हैं। ठीक है, ये देखिए प्लेटफॉर्म नंबर एक पे यात्री सुविधा और जीआरपी के काउंटर हैं और फिर उसके बाद आरपीएफ का वो है। ये देखिए कोई ट्रेन जा रही है अभी। देखिए प्लेटफॉर्म नंबर एक का नज़ारा है। प्लेटफॉर्म नंबर एक अपेक्षाकृत सुंदर है, बाकी दो और तीन नंबर के प्लेटफॉर्म भी हैं, लेकिन प्लेटफॉर्म नंबर एक अपेक्षाकृत सुंदर है। ये देखिए ट्रेन चली गई। हम आपको फिर प्लेटफॉर्म नंबर एक का पिछला हिस्सा दिखा रहे हैं। देखिए ये स्टेशन समुद्र तल से 69 मीटर की ऊंचाई पे है। ठीक है, ये north east north eastern railway zone का एक वो है। ठीक है, नॉर्थ ईस्टर्न रेलवे जोन का। ये देखिए ये पैसेंजर ट्रेन आ गई प्लेटफॉर्म नंबर एक पे। जब हम शूट कर रहे हैं बारह बज के चवालीस मिनट हो रहे हैं, यानी दोपहर को हम शूट कर रहे हैं। तो इतनी दोपहर में मेहनत कर रहे हैं, आपको चाहिए कि थोड़ा सब्सक्राइब करके मेरा हौसला बढ़ाएं। ये देखिए टिकट खिड़की है। ये देखिए, हाँ हाँ, ये देखिए सीढ़ियाँ हैं और ये स्वचालित सीढ़ियाँ लगी हुई हैं, स्वचालित सीढ़ियाँ लगी हुई हैं, उनका भी आप देख लीजिए क्या है कैसे है। स्वचालित सीढ़ियाँ भी आपको दिखा रहे हैं।
हाँ, ये देखिए स्वचालित सीढ़ियाँ लगी हुई हैं, आप इनको भी देखिए थोड़ा जाने की और आने की। ये प्लेटफॉर्म नंबर एक पे लगी हुई है, दो और तीन पे अभी कोई ऐसी व्यवस्था हुई नहीं है। तो जो लोग सीढ़ियों से चढ़ेंगे उनको उतरना मैनुअल ही वैसे पड़ेगा, मतलब परंपरागत सीढ़ियों से ही, क्योंकि एस्केलेटर वहाँ पे लगे हुए नहीं हैं। ये देखिए हम वहाँ पे प्लेटफॉर्म नंबर एक से ऊपर चढ़ गए। अब हम पुल पे हैं, पुल पे हैं अभी। देखिए वैसे लिखने को कहते हैं कि पांच प्लेटफॉर्म है, बट फंक्शनल प्लेटफॉर्म तीन ही है फ़िलहाल। देखिए यहाँ से अब हम उतर के भी दिखाएंगे आपको प्लेटफॉर्म नंबर दो और तीन पे। एक ही प्लेटफॉर्म पे एक साइड में दो है और दूसरी साइड में तीन है, लेकिन हम आपको दो और तीन कंप्लीट दिखाएंगे। ये देखिए, देखिए हम नीचे उतर रहे हैं। देखिए भीड़ नहीं है क्योंकि अभी तो कोई ट्रेन जस्ट आई है, तो उसके बाद अब देखिए अब धीरे धीरे जो लोग उतरेंगे तो उसके बाद भीड़ बढ़ेगी। देखिए हम नीचे उतर रहे हैं, देखिए नीचे की तरफ उतर गए हम, प्लेटफॉर्म नंबर दो पे आ गए। जो बाएं वाला एरिया है वो दो है और दाहिने वाला तीन है। इन पे ज़्यादातर क्या बोलते हैं अप साइड की गाड़ियाँ ही आती हैं, डाउन साइड की गाड़ियाँ ज़्यादातर प्लेटफॉर्म नंबर एक पे आती हैं। ये देखिए प्लेटफॉर्म नंबर दो पे सुंदरीकरण का काम चल रहा है, दो और तीन पे। देखिए इधर बालू सीमेंट सब रखा हुआ है। हम आपको पूरा ही लंबा टूर दे रहे हैं, ठीक है, क्योंकि आपको देखिए अमूल के स्टॉल लग गए हैं। ये नया डेवलपमेंट है, पहले नहीं था। ये R P F G R P का वो है। ये देखिए पहले एच व्हीलर बुक की बुक स्टॉल हुआ करती थी, मल्टीपर्पज़ स्टॉल हो गई। लगता है कि पढ़ने वालों की संख्या घट गई है। ये देखिए यहाँ पे यहाँ पे सुंदरीकरण का काम चलता हुआ, ठीक है। ये डिस्प्ले जो है डब्बा वाला वो चल नहीं रहा है, कई दिनों से ख़राब है। ये देखिए टाइल्स वगैरह काट के और वो सुंदरीकरण का काम किया जा रहा है। सुंदरीकरण हो जाए तो अच्छा ही है, स्टेशन की रौनक बढ़ जाती है। ये देखिए आगे चलते हैं हम, आगे चलते हैं, आगे चलते चलते अभी कार्य अधूरा ही है, संभल के चल रहे हैं। आगे चलने पर हमें दिखाएंगे कि आपको पता चल जाएगा कि कौन कौन से मतलब वो हैं, कितना लंबा प्लेटफॉर्म है। और गाड़ियों की बताएं तो यहाँ से Vaishali express, Bihar Sampark Kranti express, Arunachal AC superfast express, Tatanagar Thawe express, Lichchavi express, Saharsa Amritsar express, Maurya express, Kathgodam express जिसको Bagh Express भी बोलते हैं, वो इस स्टेशन से जाती हैं, ठीक है। तो आपको कलकत्ता जाना हो, आपको अरुणाचल जाना हो, आपको दिल्ली जाना हो, आपको सहरसा जाना हो, अमृतसर जाना हो, रांची जाना हो, टाटा नगर जाना हो, तो आपको Siwan Station से गाड़ियाँ मिल जाएंगी। तो ये है गाड़ियों का की इन्फॉर्मेशन।
ठीक है। और Thawe के लिए भी ट्रेन मिलती है, जो Thawe फेमस मंदिर है उसके लिए भी ट्रेन मिलती है, तो गोपालगंज वाली लाइन पे, तो आप यहाँ से वो भी प्राप्त कर सकते हैं, इसमें बैठ सकते हैं और Thawe जाकर उतर सकते हैं। ठीक है, ये देखिए हम आगे आ रहे हैं, शायद लास्ट छोर तक हम पहुँच गए हैं, जहाँ पे स्टेशन का बोर्ड दिखाई देता है लास्ट छोर वाला। ये देखिए हम पहुँच गए हैं इसकी। ये देखिए हम आपको एक बार यहाँ से दिखा दे रहे हैं। ये देखिए ये ट्रैक का निरीक्षण हो रहा है, ये अधिकारीगण जा रहे हैं, ये ट्रैक का निरीक्षण कर रहे हैं कि कहीं ट्रैक में गड़बड़ी तो नहीं। ये रूटीन प्रक्रिया है, लेकिन इसी की वजह से गाड़ियाँ समय पर होती हैं। मान लो ट्रैक में कोई ख़राबी हो, कोई एक्सीडेंट हो जाए, तो ये लोग सुनिश्चित करते हैं। तो इनको सैल्यूट बनता है, हमारा सैल्यूट है इनको, जो अपने अच्छी तरह ईमानदारी से अपना काम करें। देखिए आगे हम लास्ट छोर पे, अब आपको हम थोड़ा सा प्लेटफॉर्म नंबर तीन दिखा दे रहे हैं। ये देखिए तीन पे हम चले गए, हेलो, तीन पे हम चले गए। प्लेटफॉर्म नंबर तीन पे जाने के बाद देखिए फिर वापस लौट रहे हैं, वहीं एक साइड से दो दिखाया था, दूसरी साइड से हम तीन दिखा रहे हैं। ये देखिए हम जा रहे हैं आगे, आगे की तरफ जा रहे हैं। देखिए आगे की तरफ मालगाड़ी लगी हुई है। आप जब तीन से उस साइड जाएंगे लास्ट में, तो उस साइड लक्ष्मीपुर करके एरिया पड़ता है, रेजिडेंशियल एरिया है। आप वहाँ जाएंगे, लोगों के घर बने हुए हैं। तो जिस तरह इस साइड होटल वगैरह हैं, उस साइड कुछ भी नहीं है, वैसे सीधे वो शुरू हो जाता है। ठीक है, रेजिडेंशियल एरिया शुरू हो जाते हैं। देखिए हम आगे जा रहे हैं, ये वहीं सुंदरीकरण का काम चल रहा है, टाइलें पड़ी हुई हैं, टाइलें उखड़ी हैं, पड़ी हुई हैं वैसे ही। ये देखिए ये Siwan Station का कैचमेंट एरिया बहुत ज़्यादा है, गोपालगंज से, आसपास के एरिया से, रघुनाथपुर से, दरौली से, जीरादेई से लोग आते हैं यहाँ पे ट्रेन पकड़ने, क्योंकि एक बड़ा स्टेशन है ये। बीरगंज से भी लोग आते हैं, गोरिया कोठी से, बड़हरिया से। तो ये स्टेशन का बहुत सारा इम्पोर्टेंस है, ये स्टेशन बहुत सारा रेवेन्यू जनरेट करता है। हाँ, ये स्टेशन बहुत सारा रेवेन्यू जनरेट करता है। ये देखिए हम आगे बढ़ते हैं, आपको दिखाते हैं, आपको दिखाते हैं। तो जनरली Bihar Sampark Kranti या Vaishali Express प्लेटफॉर्म नंबर तीन, तो ये जो अप साइड की ओर जाने वाली होती हैं वो प्लेटफॉर्म नंबर तीन पर ही। देखिए कुल्ली भैया गाड़ियों के इंतजार में खड़े हैं कि कोई गाड़ी आए और सामान उतारें। ये लोग बहुत सहायक होते हैं, ख़ास तौर पे जब आपके पास सामान ज़्यादा हो और आप अकेले यात्रा कर रहे हो। ये देखिए हम और आगे की तरफ बढ़ रहे हैं। ये देखिए ये, ये एरिया तो सुंदरीकरण चल रहा है, सुंदरीकरण हो जाए तो बहुत अच्छा रहेगा।
डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की जन्मभूमि यहाँ से दस किलोमीटर दूर है। वहाँ पे रेलवे स्टेशन है, लेकिन एक्सप्रेस गाड़ियाँ नहीं रुकती। तो हमें ये याद रखना चाहिए, जहाँ जो भी आए एक बारी आपको यदि समय हो तो भारत के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की जन्मभूमि ज़रूर जाएं। ठीक है, तो उसमें आप देख लीजिएगा। यदि आपको सिवान आना हो तो अपने प्रोग्राम में इस चीज़ को शामिल करें कि हमको डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की जन्मभूमि जाना है। ये देखिए, ये स्टॉल्स लगी हुई हैं। तो मैं क्या कर रहा था कि ये व्हीलर की दुकान बंद हो गई। वैसे नहीं, आपके पास अब पत्र पत्रिकाओं के मिलने की जगहें भी कम हो गई हैं। पहले था कि हर जगह आपको पत्रिकाएं मिल जाया करती थी, आपको साहित्य से, समाज से जुड़ी हुई पत्रिकाएं, लेकिन अब हम एच व्हीलर से ख़रीदते थे, यात्रा क्रम में पढ़ते थे, लेकिन अब हम हर कुछ मोबाइल से कर रहे हैं। तो एक ये भी बड़ा हुआ है कि हम शायद आ, हमारा जो किताबों से नाता टूट रहा है और नई जनरेशन मोबाइल में उलझी रहेगी तो फिर उसके संस्कार कैसे बिल्ड होंगे, उनका ज्ञान कैसे बढ़ेगा। ये देखिए सौंदर्यीकरण का काम चलता हुआ लगता है, पूरे प्लेटफॉर्म का सौंदर्यीकरण हो रहा है। ये देखिए, ये देखिए पूरा ही, ये देखिए मोबाइल ने आके दुनिया को कैसे बदला है, ये आपको पता चलेगा। ये देखिए हम आगे चल रहे हैं। सिवान का प्लेटफॉर्म काफ़ी लंबा है, चूँकि एक्सप्रेस गाड़ियाँ आती हैं, लंबी गाड़ियाँ आती हैं जिसमें एसी बोगी, जनरल, स्लीपर ये सब होते हैं, तो प्लेटफॉर्म को लंबा ही होना था। ये देखिए आगे बढ़ते हैं हम। ज़रूरत के सामानों की दुकान, यात्रीगण प्रतीक्षा करते हुए। ये देखिए तो Siwan Railway Station तीन प्रमुख प्लेटफॉर्म है। ये देखिए, देखिए परिवार के लोग, मतलब जितने भी लोग हैं परिवार सहित यात्रा कर रहे हैं वो लोग भी हैं। हम आगे बढ़ते हैं। देखिए कितना लंबा प्लेटफॉर्म है। इसको हम थोड़ा शॉर्ट भी कर सकते थे, लेकिन आपको लगे कि नहीं है, हमने पूरा दिखाया आपको। इस चक्कर में हमने थोड़ा सा वीडियो को जितना था उसको अनकट रखा। ठीक है, आप थोड़ा पेशेंस दिखाएंगे। आपको यदि घर से बाहर हैं तो आप जड़ों से जुड़ाव महसूस होगा कि हाँ ये देखिए हमारा स्टेशन है, हम यहीं से गाड़ी पकड़ते हैं, हमारा प्लेटफॉर्म है। ठीक है, हम आते जाते रहे हैं इससे। ये देखिए आगे हम आगे की तरफ जा रहे हैं। ये देखिए हम ये पश्चिम छोर की तरफ जा रहे हैं, जिधर आंध्र ढाला है। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, ये पानी की मशीनें हैं। आठ रुपये में या एक बोतल भरते हैं या दस रुपये में, जो बाज़ार से सस्ता है। बाज़ार में बीस रुपये की बोतल मिल रही है। देखिए हम आगे चलते हैं। ये देखिए, देखिए हम आगे चलते हैं। अब लगता है कि हम स्टेशन के अंतिम छोर पे पहुंच रहे हैं। देखिए ये सुरक्षा बल हैं, ये हमारी सुरक्षा में खड़े हैं, इनको सैल्यूट बनता है। तो हम आ गए हैं Siwan Station के एकदम लास्ट छोर पे। अब हम लगता है हमारा वीडियो ख़त्म ही होने वाला है। हम लास्ट छोर पे, आपने बहुत सारा साहस दिखाया और हमने भी बहुत सारी मेहनत की। तो हम आपसे उम्मीद करेंगे कि आप वीडियो को सब्सक्राइब करेंगे, शेयर करेंगे, ताकि जब आप सब्सक्राइब करते हैं, शेयर करते हैं, कमेंट करते हैं तो हमारा हौसला बढ़ता है। हमें लगता है कि यहाँ लोग हमारे कंटेंट को पसंद कर रहे हैं और ये लगता है कि हमें क्या बनाना चाहिए एक्चुअली। तो आप संकोच न करें लाइक करने में, सब्सक्राइब करने में, और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाएँ। इसको शेयर करेंगे, अपने हैंडल से शेयर करेंगे, ठीक है, तो ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोग तक पहुँचेगा और मतलब सर्च इंजन को, यूट्यूब को भी लगेगा कि हाँ ये जो चैनल है उपयोगी वीडियो बना रहा है, तो हमें इसकी थोड़ी सुविधा भी मिलेगी। अब हम लास्ट छोर पे आ गए हैं, जो सामने पुल दिख रहा है वो अंदर डाला वाला पुल है, ठीक है। तो हम अब वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। अच्छा, उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। ये देखिए, उम्मीद करता हूँ इसी के साथ आपसे विदा लेते हैं।